नमस्कार दोस्तों के यू के से संबंधित स्टूडेंट्स के लिए कुछ और ज़रूरी जानकारी हैं, ज़रूरी अपडेट्स हैं, सूचनाएँ हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। के की तरफ से आज कुछ और कोर्सेज़ के रिजल्ट्स डिक्लेयर किए गए हैं। इससे पहले भी काफ़ी सारे कोर्सेज़ के रिजल्ट्स लगातार डिक्लेयर किए जा रहे हैं और जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, एक दिसंबर को प्राइवेट डिस्टेंस का बीकॉम का पार्ट टू का बीकॉम सेकंड ईयर का अप्रैल 2022 सेशन के जो ऑफलाइन एग्जाम हुए थे उनका रिजल्ट डिक्लेयर किया जा चुका है। और इससे पहले भी प्राइवेट डिस्टेंस के जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एमकॉम का प्रीवियस का और फाइनल का रिजल्ट डिक्लेयर किया जा चुका है। इससे पहले भी अलग अलग कोर्सेज के प्राइवेट डिस्टेंस के कुछ कोर्सेज के रिजल्ट्स डिक्लेयर किए जा चुके हैं। और जैसे कि यहाँ पर बीकॉम सेकंड ईयर का रिजल्ट आ चुका है तो बीए सेकंड ईयर का प्राइवेट डिस्टेंस वाले कैंडिडेट्स का भी जल्द देखने को मिल सकता है। उसके बाद हो सकता है कि जो फर्स्ट ईयर का रिजल्ट है यूजी कोर्सेज का, उसमें थोड़ा सा और समय लग सकता है, तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। जल्द ही कुछ और कोर्सेज के रिजल्ट्स आने वाले समय में देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे ही प्राइवेट डिस्टेंस के रिजल्ट्स आ जाएंगे तो देखना ये है कि कितनी जल्दी प्राइवेट के फार्म के लिए पोर्टल ओपन किया जाएगा। जैसे ही पोर्टल ओपन किया जाएगा उसके बारे में भी आपको सूचनाएं प्राप्त हो जाएंगी। और अगर आप रिजल्ट की पीडीएफ डाउनलोड करके डिटेल्ड रिजल्ट देखना चाहते हैं तो रिजल्ट की पीडीएफ भी आपको देखने को मिल जाएंगी। जैसे आप केके की वेबसाइट पर जाएंगे, वहां पर रिजल्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको डिटेल्ड जो रिजल्ट की पीडीएफ है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। ये बीकॉम पार्ट टू वाले कैंडिडेट्स का रिजल्ट है, प्राइवेट डिस्टेंस वाले कैंडिडेट्स का, और यहाँ पर आप रिजल्ट में देख ही सकते हैं कि रिजल्ट सही भी आया है और साथ में अलग अलग रिजल्ट एब्रिविएशन भी देखने को मिल रहे हैं। कंपार्टमेंट की, आरएलए की, आरएलओ की, आरपीआर की, फेल की, एबसेंट की, इस तरीके से कैंसिल की अलग अलग रिजल्ट एब्रिविएशन भी रिजल्ट में देखने को मिल रही है। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिए थे वो ज़रूर बताएं कि आपका रिजल्ट कैसा रहा। आरएलओ का यहाँ पर एक और रीज़न, यहाँ पर अगर बात करेंगे आपका previous result lower result pending है, यानी कि हो सकता है कि आपने फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम दिया हो उसका भी रिजल्ट पेंडिंग हो, जिसकी वजह से यहाँ पर आपका आरएलओ आया हो, या फिर आपके सेकंड ईयर में टोटल मार्क्स ना किए गए हों जैसे फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के, या फिर हो सकता है कि आपने इम्प्रूवमेंट इत्यादि का एग्ज़ाम दिया हो तो उस केस में भी आरएलओ देखने को मिल जाता है। ज़्यादा जानकारी के लिए आरएलओ के बारे में आप संबंधित एग्ज़ाम सेंटर जो भी आपका है उसके अकॉर्डिंगली यूनिवर्सिटी में जाकर जो भी डीलिंग रूम है वहाँ से ज़्यादा जानकारियाँ आप प्राप्त कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए एक और ज़रूरी जानकारी ये है कि UG-PG कोर्सेज के फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम फार्म और फीस सबमिशन को लेकर जो लास्ट डेट है नॉर्मल फ़ीस के साथ पाँच बारह दो हज़ार बाईस तक अब आप बिना लेट फीस के फार्म भर सकते हैं, फ़ीस सबमिट करवा सकते हैं। और उसके बाद 10 तारीख तक, दस बारह दो हज़ार बाईस तक पाँच सौ रुपये की लेट फीस आपको देनी पड़ेगी।
यहाँ पर यूनिवर्सिटी की जो एक और लापरवाही है, एक और निकम्मापन सामने आया है, वो यहाँ पर आप साफ तौर पर देख रहे हैं कि अभी जो फार्म भरे जा रहे हैं वो ओल्ड सेमेस्टर के भरे जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर ये जो शेड्यूल है ये अभी भी इवन सेमेस्टर का दर्शाया जा रहा है। एक तरफ तो ये बड़ी लंबी चौड़ी बड़ी बड़ी बातें फेंकते हैं कि हम डिजिटलाइजेशन के दौर में ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, हमने इतना कुछ अचीव कर लिया, ये अचीव कर लिया, वो अचीव, लेकिन वेबसाइट पर इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। बात करते हैं बड़ी बड़ी। और यहाँ पर जो भी नोटिफिकेशन नीचे आप देख पा रहे हैं ये मई के हैं, अप्रैल के हैं, उससे पहले के हैं, उसके बाद के जो अब ओल्ड सेमेस्टर के लिए जो नोटिफिकेशन जारी होने थे वो यहाँ पर अपलोड ही नहीं किए गए। एक तरफ तो स्टूडेंट्स की गलती निकाल देते हैं कि आपने वेबसाइट पर चेक नहीं किया, अब जब वेबसाइट पर इन्फॉर्मेशन डाल लेंगे तो ही कोई चेक करेगा। इनको कोई मतलब नहीं है सरासर कि स्टूडेंट्स का चाहे कितना ही नुकसान होता रहो, इनको बस पैसे से मतलब है, अपने आप पे से मतलब है। इनको स्टूडेंट्स की भलाई का लगता है कोई चिंता ही नहीं है। अगर होती तो यहाँ पर ये पोर्टल अप टू डेट होता, नोटिफिकेशन भी यहाँ पर देखने को मिलती। तो इसके बारे में आप सभी अपनी अपनी राय ज़रूर दें। डी डी के की तरफ से भी काफ़ी सारे कोर्सेज के जनवरी या जुलाई अलग अलग सेशन के, जनवरी जुलाई 2022 सेशन के अलग अलग कोर्सेज के जो डिस्टेंस वाले स्टूडेंट्स हैं उनके अलग अलग कोर्सेज के PCP शेड्यूल जारी किए गए हैं अलग अलग पार्ट्स के। तो जो भी संबंधित कोर्सेज के स्टूडेंट्स हैं जिनके PCP शेड्यूल आ चुके हैं वो अपना PCP शेड्यूल चेक ज़रूर कर लें और अपनी PCP क्लासेज अटेंड ज़रूर करें। और अगर किसी की फ़ीस पेंडिंग रहती है तो वो अपनी फ़ीस भी पे ज़रूर कर दें। और जहाँ तक बात है कि जो डिस्टेंस के स्टूडेंट्स हैं जिनकी री आई हुई है, री के फार्म भरने हैं, या फिर जिन्होंने प्राइवेट के फुल पेपर के फ्रेश फार्म भरने हैं, या नेक्स्ट ईयर के, सेकंड ईयर के, थर्ड ईयर के UG-PG कोर्सेज के जिन्होंने प्राइवेट के फार्म भरने हैं, उनको अभी थोड़ा इंतज़ार करना होगा। अगर दिसंबर में पोर्टल ओपन हो जाएगा तो उसकी भी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। पोर्टल के चांसेस जो हैं वो जैसा यूनिवर्सिटी की तरफ से बताया गया था, या तो दिसंबर में या फिर जनवरी में पोर्टल ओपन हो पाएगा, उसके बाद ही आप फार्म भर पाएंगे, अप्लाई कर पाएंगे। ये जानकारी आपको लगातार बार बार बताई जा रही है, तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा।